आप अपना मूवी थेटर कैसे खोल सकते हैं मूवी देखना बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं इसलिए इस बिजनस को शुरू करके आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं लॉंग टाम तक पैसा कमा सकते हैं क्योंकि मूवी बनती रहेंगी ब्लॉक्बस्टर होती रहेंगी बाट से बसकते हैं मूवी थेटर से है तो नहीं करने वाल हूं मैं सब के बारे में बाग तो नहीं करने वाल हूँ बट मैं आपको शौर्ट पार्ट में बताऊंगा कि कौन सा थेटर केस तरीके का उता और कौन सा आपको खोलना चाहिए अगर आप एक business की शुरुआत करना चाहते हैं और इस 2030 में एक अच्छा profitable business शुरू करना चाहते हैं बहुत सारे लोगों को लगता हुगा कि एक theater को open करने में बहुत सारे license and requirements सही होती है थोड़े बहुत license definitely हैं पर चाहिए होते हैं जो की easily मिल जाते हैं problem नहीं होती बट इस business में सिर्फ एक ही चीज़ की सबसे ज़्यादर requirement होती है वो होता है budget तो अगर आपके वास budget ठीक ठाक है और आप किसी अच्छे business के तलाश में है तो आप एक movie theater खोल सकते हैं और अच्छा पैसा कमा सकते हैं तो चलते हैं whatever वीडियो के अंदर सारी बातों को detail में cover करते हैं तो दोस्तो movie theater open करने से पहले आपको ये समझना है कि आपको कौन सा theater open करना है और ये समझने के लिए आपको अपना budget decide करना पड़ेगा देखिए आप miniplex कोल सकते हैं आप multiplex कोल सकते हैं या फिर आप open air drive-in theater भी खोल सकते हैं अगर मैं बात करो miniplex की तो ये एक single theater यानि कि single screen theater होता है यहाँ पर सिर्फ एक ही audio होती है एक ही movie एक बार में लगती है लेकिन अगर मैं बात करों multiplex की तो multiplex में एक से ज़्यादा audies होती है एक से ज़्यादा screens होती है और एक बार में दो से तीन movies लगती है अगर मैं बात करों megaplex की तो megaplex में more than five audies होती है एक बार में 5 से ज़ादा movies लगती है and shows भी बहुत ज़ादा होती है इसके अलावा अगर मैं बात करूँ open air drive-in theater की so ये theater में जो areas qualified है इसकी requirement बहुत ज़ादा होती है क्योंकि यहाँ पर 200 से 200 plus गाड़ियां खड़ी करने की जगा होनी चाहिए क्योंकि basically ये theater किस तरीके से होती है open air से आप समझ गयोंगे उपर rooftop ने होती, छत नहीं होती खुले मैदान में एक बड़ी से screen लगी होती है speakers लगे होते है and refreshment area होता है लोग बस अपनी गाड़ीयां लेकर आते हैं गाड़ी park करते हैं locations पे and उसके बाद वो screen सामने लगी होती है अपनी गाड़ी में बैठ कर या फिर अपनी गाड़ी के बाहर carpet लगे होते हैं, grass लगी होती है वहाँ पर बैठ कर वो simple movie को enjoy करते हैं so ये बड़ी-बड़ी cities में open हो रहे हैं अभी और अच्छा response और अच्छा crowd यहाँ पर भी देखने को मिलता है but अगर आपके पास budget थोड़ा कम है so आप यहाँ पर open air drive-in theater की तरफ बिलकुल मत जाईए megaplex की तरफ मत जाईए, multiplex की तरफ मत जाईए आप simply छोटे जिशुरुबात कर सकते हैं आप single screen theater कोल सकते हैं जिसको हम miniplex के नाम से जादे हैं यह open करना असान है और जब आपको इससे अच्छा business मिलने लगे फिर आप multiplex या megaplex की तरफ जा सकते हैं अब मैं बात करता हूँ अगर आपको एक single screen theater कोलना है जिस भी location में आप यह खोल रहे हैं theater चाहिए वो single screen है चाहिए वो multiple screen है आपको यह पता होना चाहिए कि आपके theater तक आने का जो रास्ता है वो अच्छा होना चाहिए खराब रास्ता ना हो और बहुत ज़्यादा शहर से दूर भी ना हो और एक चीज और मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ देखे ठेटर में movie देखने local area के लोग आते तो आपके local area में जहाँ भी आप movie theater कोल रहे है वहाँ पर बहुत ज़्यादा competition नहीं होना चाहिए अगर limited competition है तो यह business आपके लिए definitely एक अच्छा business हो सकता है और एक चीज वहाँ पर आपको देखनी होती है कि वहाँ पर कम से कम भी 50 से 60 हजार लोगों की population होनी चाहिए ताकि वो आपके theater में आएं और आपका काम चलने की संभावना बढ़ जाए इसके अलावा दोस्तों अगर आप multiplex खोलना चाहते हैं यानि कि दो से जादा screens वाला theater आप खोल रहे है तो आपके area में 1.5 लाग से 2 लाग की population होनी चाहिए तभी आपका यह business चल जाएगा एक कड़वा सच में हैं आपको बतायता हूँ movie theater open करने के बाद अगर customer अगर लोग नहीं आ रहे हैं आपके theater में तो आपको business नहीं चलेगा एक और सबसे बड़े कड़वा सच है यहाँ पर अगर आपके theater में blockbuster movies लग रही है तब तो house full जाएगा और अच्छा crowd आपको देखने को मिलेगा जिससे आपकी earning definitely बढ़ती है एक और चीज अगर movie flop होती तो flop movies का सबसे भारी नुक्षान theater honors को भी होता है क्योंकि फिर shows चलते नहीं है house full नहीं होता, ticket sale नहीं होते है and जो expenses होते हैं theater के वो fixed होते हैं आपको staff की salary देने ही है आपका electricity का जो bill आना है definitely वो आएगा क्योंकि आपने movie play करी हुई है आपका AC या AHU जो भी चल रहा है उसके expenses आपके आने ही है refreshment के लिए जो आपका refreshment area वहाँ पर जो product बन रहा है वो भी बनेगा ही बनेगा so इसलिए यहाँ पर fixed expenses होने की वज़ा से अगर movie flop जाती है so theater honors को बहुत जादा नुकसान होता है so इसलिए आपको अब एक question यहाँ पर निकल कर आता है कि movies मिलेंगी कहां से याण यह बहुत important question है बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि movies हमको पता नहीं कैसे मिलेंगी यह direct satellite से play करते हैं DCM से play करते हैं देखे old time में पुराने समय में DCM से लोग play करते थे बट आज की date में सीधा satellite view है satellite से directly movie के right आपको मिलते हैं और आप movie चला सकते हैं इसके अलावा आप distributor से movie खरीच सकते हैं अब बहुत सारे movies के production house होते हैं चाहे वो यस्रास film हो चाहे वो धर्मा production हो चाहे वो fox star studio हो जब ये कोई भी production house अपनी movie बनाता है इनके franchisee, honors या फिर distributors हर city में available होते हैं आप distributor से contact कर सकते हैं और उनसे movie खरीच सकते हैं और अपने theater में play कर सकते हैं बट यहाँ पर एक और चीज है ऐसे भी होते हैं जहाँ पर distributor के according आपको movies plan करने होते हैं movies show रखने होते हैं यहाँ पर भी थोड़ी सी problem होती है एक कड़वा सच और महिंहाँ आपको बता देने चाता हूँ देखो मेरा काम है आपको businesses के बारे में बताना उचके अच्छे और बुरे दोनों बातों को रखना आपके सामने decide आपको करना होता है देखे बहुत सारे business ऐसे होते हैं जो आपके उपर dependent होते हैं आपने अपने हिसाब से चलाना होता है आपको सब कुछ अपने according करना होता है बट यह movie theater का जो business है ना किसी और के उपर भी dependent होता है आपको अपने साथ साथ दूसरों को भी साथ में लेकर चलना होता है आपको कहीं कहीं पर distributor के उपर dependent रहना पड़ता है तो इस चीज़ को clearly समझ लेजेगा आप चाहे किसी franchisee owner के साथ जुड़कर इस business को करिए जैसे inox cinemas है, pvr cinemas है इसके अलावे बहुत सारे cinemas है जो आप उनकी franchisee लेकर outlet open कर सकते है बट अगर आप अपना without franchisee शुरू कर रहे है तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि बिना franchisee के भी आपको किसी के ओपर depend रहना पड़ेगा यह सचाई है, यह कड़ भी सचाई है इस business के तो इसको ध्यान में रखना इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ कुछ licenses की जो आपको इंडिया में लेने पड़ते हैं अगर आप एक movie theater खोलना चाहते हैं सबसे पहले आपको fire department से एक license लेना पड़ते है एक NOC लेनी पड़ते हैं और आपको एक GST number लेना पड़ते है so GST registration basically करवाना पड़ते है इसके अलावा आपको कोई और license नहीं लेना पड़ता साथी में आपका जो refreshment area है जो आपके food prepare हो रहा है वहाँ के लिए आपको एक FSSI license लेना पड़ते है so ये कुछ license requirements है जिनको लेना बहुत जादा मुश्किल नहीं है हाँ इंडिया में आप सबको पता है किसी भी license के approval के लिए आपको क्या चीज करनी पड़ती है ये on camera बतानी के जरूत नहीं है ये कितना भी भारत बदल जाए बढ़ ये कुछ चीजे हैं जिनके लिए आपको समझदार होना पड़ेगा आपको links बनाने पड़ेंगे ये नामुम्किन नहीं है license मिल जाते हैं इसके अलावा दोस्तों आपको अपने movie theater का नक्षा बनवाना पड़ता है और उस नक्षे को municipal corporation से पास करवाना पड़ता है याने कि जो भी नगर निगम है आपके एरिया की उससे आपको अपने नक्षे को पास करवाना पड़ता है जो ये basic कुछ license है जो आप लेकर आपने इस movie theater के काम को शुरू कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों अगर आपको लगता है कि movie theater को खोलने के लिए मैं जो प्रोफेशनल है उनसे आप करवा सकते हो ये आपको इंडिया मार्ट में मिल जाएंगे आपको इंडिया मार्ट में चेक करके उनसे quotation ले सकते हैं कि आपका इतना area square fit है और उसमें आपको इतने इस तरीके से theater बनाने है तो वो आपको layout दे देंगे कि कहां पर आपका refreshment area होगा कितने audis खुल सकते हैं पर audis में कितने settings available हो सकती है इसके अलावा echo sound नहीं आना चाहिए ये चीज में आपको इसलिए बता रहा हूँ ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है हाला कि दोस्तों जब आप किसी professional से ये काम करवाते हैं तो फिर आपको सोचने की ज़रूद नहीं है वो automatically ये सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं ताकि आपके जो theater का experience customer को मिल रहा है वो best होना चाहिए अब मैं बहुत सारे multiplex में बहुत सारे audis में, cinemas में जाकर movie देखता हूँ कहीं-कहीं पर experience बहुत बेकार रहता है और वहाँ पर हम दुबारा जाना पसंद नहीं करते हैं चाहे 2 km, 3 km ना 10 km दूर जाना पड़े बट जिस audio में, जिस theater में हमें अच्छे experience मिलता है वहीं पर हम जाना पसंद करते है और जब customer आता है, वो 2-3 चीज़ों को बहुत जादा ध्यान से देखता है सबसे पहली चीज़ कि जो staff आपके हाँ पर काम कर रहा है वो किस तरीके का, उसका behavior है, किस तरीके का way of talking है इसके अलावा दूसरा, settings बहुत जादा important है किसी भी theater की, तो setting comfortable होनी चाहिए अब किसी-किसी setting में हम जब यूँ recliner की तरह उसको unfold करते है सो वो lock नहीं होती है, कहीं-कहीं पर sound quality इतनी अच्छी नहीं होती है कहीं-कहीं पर जो छोटे mini-plex होते है, यानि कि single screen theaters होते है उनकी screen proper नहीं होती है, इसके अलावा echo sound कहीं पर देखने को मिलता है सो अगर ये छोट-छोटी problem आपके theater में है, सो आप ये समझ लो कि आपका theater का business नहीं चलने वाला है सो इसे लिए आपको ये professional से बनवाना पड़ता है, ambient की light हो गई, इसके लावा stairs की light हो गई इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हैं, जो professional builders होते हैं, जो professional engineers होते हैं, जिनका काम है theaters बनाने का सो इस चीज़ का बहुत ज़्यान में रखिए, और सबसे अच्छी चीज़ ये होती है, कि वो आपके area square feet को अच्छे से utilize करेंगे, ताकि आपका जो area वो बेकार ना जाए जगा चाहिए होती है, ताकि लोग आकर अपनी cars and bikes को पा कर पाएं, अब एक सबसे important चीज़ के भी है, एक theater को open करने के बाद हम किस-किस तरीके से पैसे को कमा सकते हैं, सो यहाँ पर मैं आपको clear बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले तो आप movie tickets जो sale करेंगे, उससे आपको पैसा मिलने वाले है, इसके अलावा जो आपकी canteen होगी, जो refreshment area होगा, जो popcorn, cold drink, coffees, burgers, pizzas, इसके अलावा जो भी आप sale करते हैं movie theater के अंदर, वहाँ से आप sailing कर सकते हैं, वहाँ से आपको पैसा मिलेगा, इसके अलावा बहुत सारी private parties book होती है, यानि कि कि किसी के बच्चे क कि भी अच्छी खासी sailing होती है, किसी के बच्चे का birthday है, 30 बच्चे आ रहे हैं, उन्होंने पूरा एक audio book किया, 30 बच्चों के refreshment के लिए burgers, cold drinks, और इसके अलावा popcorns, जो भी वो order कर रहे हैं, वह आपके cinema hall से ही जाएगा, तो उसमें भी आपकी income definitely बढ़ती है, इसके अलावा जो भी theater में आप movie play करने से पहले advertisement चलाएंगे, उस advertisement से भी आपको एक अच्छा revenue देखने को मिलेगा, अच्छा income उससे भी आपका होता है, तो आप कभी भी किसी भी theater में जाओ, कोई ऐसा theater नहीं होगा, जहाँ पर advertisement नहीं होगा, आपकी 9 बजे की movie है, तो वो 9 बजे के 15 मिन investment कितना लगने वाल है, देखिए मैं simple सी बात आपको बजा दू, अगर आप एक single screen theater open करना चाते हैं, तो आपके 70 लाग से 80 लाग के असपास का investment आपका लगेगा, और अगर आप multiple screen theater खोलना चाते हैं, तो वहाँ पर आपके 1.5 करोड से 2 करोड का investment आपका लगने वाल है, जह यह कभी बंद होने वाला business नहीं है, movies आएंगी और movies चलेंगी, blockbuster होंगे और आपको अच्छा पैसा कमा कर देंगी, so basically आप यहाँ पर 3 तरीके की movies रख सकते हैं, Hollywood, Bollywood और Trollywood, क्योंकि इंडिया में यही 3 movies सबसे ज़्यादा देखिवा जती हैं, और South की movies जो होती हैं, उ Hollywood की movies और Hollywood की movies, अच्छी movies कोई भी कहीं किसी भी सेक्टर से आ रही हो, आपको वो अच्छा पैसा कमा कर दे सकती हैं, तो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए, तो जोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, उमीद करता हूँ आपको वीडियो में कुछ न से ये सपोर्ट नहीं है, मेरे को फैमिली से ये नहीं मिल पा रहा है, मेरे पेरेंट्स अगर अमीर होते तो आज शायद में एक अच्छा बिजनस कर पाता, नहीं, आपके पस जितना बजट है, आप उतने से सोचना शुरू करो, मैं अपने पुरानी वीडियो में भी ये च सितना इन्वेस्ट करोगे, उतना जल्दी उतना जादा आप कमापा होगे, छोटे से बिजनस को आपको धीरे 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 बढ़ा करना पड़ता है, और ये थोटा सा टाइम लेता है, लेकिन अगर आपके पास बजट है, आप बजट लगा सकते हैं, तो डेफिनिटली आपके सीने पे हमेशा बना रहेगा और आपको दबाता रहेगा, तो आप अपना 100% अपने बिजनस पे नहीं दे पाऊगे, जिसकी वज़ये से बिजनस डाउन फॉल में जाते हैं, नुकसान होने लगता है, इसलिए जितना है उतने से शुरू करो, बिजनस करने में बहु मज़ाएगा, सो दोस्तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, अगर आपको वीडियो थोड़ी बहुत पे पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा, मिलते हैं दोस्तो अगली एक प्रॉफिटेबल बिजनस वीडियो में